मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज रविदास साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। रविदास साहब का जन्म 1414 ईस्वी में हुआ और 1540 ईस्वी तक काशी की धरती पर रविदास साहब अलख जगाते रहे। कहते हैं रविदास साहब कि हिमन टेढ़ो टेढ़ो जात। कहते हैं कि मेरे मन को तो देखो कैसे टेढ़े टेढ़े जाता है, सीधी चाल चलता ही नहीं है। सारे संतों ने करीब करीब ये बात कही है कि अपने मन को ठीक करना है, अपने मन को समझाना है, मन को सही रास्ते पर लाना है। रविदास साहब की शिष्या मीराबाई थी। कहती है मीराबाई, यो मन मेरो बड़ो हरामी, ये मेरा मन बड़ा हरामी है। ज्यों मदमातो हाथी, जैसे कोई पागल हाथी हो, बस वैसा मेरा मन व्यवहार करता है। और सदगुरु दस्त धरो सिर ऊपर, आंकुश दे समझाती। जैसे हाथी का जो महावत होता है वो अंकुश से हाथी को ठीक करता है, ऐसे ही कहती है मीरा कि मैंने अपने सिर के ऊपर सदगुरु का हाथ रखा हुआ है और सदगुरु का हाथ ही अंकुश की तरह काम करता है, तभी मेरा मन ठीक रहता है। अर्थात जब भी मन इधर उधर जाए तो अपने सदगुरु का ध्यान करो, अपने सदगुरु का सुमिरन करो और देखो कैसे मन रास्ते पर आ जाता है। कहते हैं रविदास साहब कि ही मन टेढ़ो टेढ़ो जात, ये कैसे ये मन मेरा टेढ़ा टेढ़ा जाता है, सीधी राह तो इसको सूझती नहीं है, क्योंकि सीधी राह ही परमात्मा की राह है, लेकिन हम उल्टी टेढ़ी आड़ी तिरछी राह चलते हैं और इसका कारण है कि हमारा मन ही इधर उधर भटकाता है हमें। राम नाम एक छीनना सुमरियो, यह मन सब कुछ करता है, सब कुछ करने के लिए राजी है, बस राम नाम का सुमिरन करने के लिए राजी नहीं है। राम नाम एक छीनना सुमरियो, अब विषयन सुबहुघात, विषयों की ओर तो बहुत तेजी से दौड़ता है, लेकिन राम नाम सुमिरन करने को मैं कहता हूं तो बस राम नाम सुमिरन करना नहीं चाहता। जिसके लिए रविदास साहब अन्यत्र कहते हैं, रे मन राम नाम संहारे, है मेरे मन अब राम नाम को जरा संभालो, जरा राम नाम में लगो, राम की प्रीत में पड़ो, राम से प्रेम करो, राम की याद में जियो, राम के सुमिरन में जियो। माया के भ्रम कहाँ भूलियो, है मेरे मन माया में तो बड़ी तुम्हारी रुचि है, संबंधों में बड़ी रुचि है, दुनिया में बड़ी रुचि है, धन में बड़ी रुचि है, मान में बड़ी रुचि है, प्रशंसा में बड़ी रुचि है। आ जाही गो कर झार, ये तो सोचो कि मृत्यु की बेला में क्या ये सब लेके जाओगे? ये धन, ये सम्मान, ये स्तुति, ये सब लेके जाओगे क्या? सब हाथ ऐसे ही झाड़ करके यहाँ से जाना है। इस बात को अभी से सोच लो कि जब अंत में छोड़ना ही है तो आज ही क्यों नहीं छोड़ें।
जो साथ ले जाना है वह प्रेम की पूंजी ले जाना है, आनंद की पूंजी ले जाना है, वह तो राम नाम की प्रीत से ही पैदा होगा। तो फिर आज ही से लग जाओ। कहते हैं रविदास साहब, ज्यों खग पेखी दर्पण मह तन को अब बेरी बेरी जुझी चुझियात। कहते हैं कि तुम जो नहीं है उसको तुम सत्य मान लेते हो, जो धोखा है उसको सत्य मान लेते हो, जो सत्य है उसकी ओर तुम्हारी रुचि नहीं होती। जैसे कि कोई चिड़िया है, अब दर्पण में आती है, अपना प्रतिबिंब देखती है और सोचती है कि कोई और चिड़िया है और बार बार चोंच से उसको मारती रहती है। तो जैसे दर्पण में चिड़िया है नहीं, मान लेती है चिड़िया कि प्रतिबिंब असली, ऐसे ही संसार में सुख नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा मन तुरंत राजी हो जाता है कि संसार में बड़ा सुख है। और जहाँ सुख है, जहाँ आनंद है, गोविंद के सुमिरन में आनंद है, गोविंद के प्रेम में आनंद है, जो वास्तव में है उसमें इसकी कोई उत्सुकता नहीं है, और जो नहीं है, जो धोखा है, बस उसमें इसकी रुचि बड़ी होती है और उसको वास्तविक मान लेता है। जिसको दादू साहब कहते हैं, यह संसार देख जन भूले सब ही सेवल फूल। कहते हैं दादू साहब, इस संसार को देख करके ऐसा ये भूलो मत, इस संसार में कोई सुख नहीं है। जैसे सेमल का फूल खिलता है, लाल लाल फूल खिलता है, और तोता सोचता है कि वाह, जब इतना सुंदर फूल है तो इसमें फल कितना सुंदर लगेगा। और जब फल लगता है और चोंच मारता है तो उसमें से रुई निकलती है, चोंच फंस जाता है, फिर वो चिल्लाता है। ऐसे ही संसार के सुखों में जब हम जाएंगे तो फिर संसार देखने में बड़ा सुंदर है, लेकिन जब चोंच मारोगे तब पता चलेगा कि वहाँ दुख ही दुख है, वहाँ कोई सुख नहीं है। जिसके लिए दादू साहब अन्यत्र कहते हैं, जियरा चेतिरे जिन जा रे, ऐसे उम्र को मत गंवाओ, ऐ मेरे मन जरा चेतो, जरा होश में आओ। हैं जी हरिसों प्रीत न किनी, ऐ मेरे मन तुमने गोविंद से प्रेम नहीं किया, बाकी सब कुछ किया, जो करने आए थे बस वो भर नहीं किया, तुमने गोविंद से प्रेम नहीं किया। जन्म अमोलक हारे, ये हीरा जन्म था, ये अमोल, ये मनुष्य का जो जन्म था, ये अद्भुत अवसर था, और ये तुम बाजी हार करके यहाँ से विदा हो रहे हो। जो करने आए थे बस वो भर नहीं किया, गोविंद से प्रेम नहीं किया। कहते हैं रविदास साहब, अजहूं चेत गहो सिख मूरख। कहते हैं ऐ मेरे मन, आज भी कम से कम समझो, आज भी कम से कम सुनो मेरी बात, और एक शिक्षा ग्रहण करो, गुरु से उपदेश ग्रहण करो, और जन्म अकारथ जात, इस बात को ठीक से समझ लो कि राम के भजन के बिना, राम के सुमिरन के बिना, राम के प्रेम के बिना ऐसे ही जीवन निरर्थक बीता चला जा रहा है। कभी आंख बंद करना और सोचना, मनन करो कि जो तुमने सुख भोगे, जो तुमने भोग भोगे, उसका कोई आनंद अभी बाकी है?
तुम देखोगे कि उसका कोई आनंद अभी बाकी नहीं है। तो फिर क्या मृत्यु की बेला में जो तुम संसार का सुख तुम लेते रहे हो, क्या उसका कोई आनंद बाकी रहेगा? तो फिर क्यों उन सुखों के पीछे हम सब भागते हैं? और तुम देखोगे एक ही चीज़ सार्थक था, गुरु का संग, गोविंद का सुमिरन, बस यही बात महत्वपूर्ण थी। और मृत्यु की बेला में अपने को धन्यवाद दोगे कि इतने, इतना क्षण, इतनी देर मैं गुरु के साथ रहा, गोविंद के साथ रहा, और यही बात तुमको केवल आनंद देगी। और जब ऐसा ही है तो फिर आज ही से क्यों नहीं अपने मन को गोविंद की ओर मोड़ो, गुरु की ओर मोड़ो। जिसके लिए दुल्हन साहब कहते हैं, पछतात क्या दिन जात बीते समझ कर नर चेत रे। कहते दिन बीता चला जा रहा है और पछताना पड़ेगा तुमको। पछतात क्या दिन जात बीते समझ कर नर चेत रे। अभी भी समझो, अभी भी चेतो। अंध तेरे कंध सिर पर काल डंका देता है। इस बात को ठीक से समझो, काल का डंका बज रहा है, मृत्यु का डंका बज रहा है, समय बीता चला जा रहा है और कौन सी धड़कन आखिरी धड़कन हो जाए, कौन सी सांस आखिरी सांस हो जाए, ये तुम बिल्कुल नहीं जानते। इसके पहले काल आ जाए तुम्हें लेने के लिए। अब, अब कम से कम राम को जानने की दिशा में, राम को प्रेम करने की दिशा में, राम के सुमरन की दिशा में यात्रा शुरू करो। कहते हैं रविदास साहब, जल थल बाऊ अगन को पुतरा, तुम हो क्या? ये पंच तत्वों का एक पुतला तो हो, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं हो। पृथ्वी, वायु, आकाश, अग्नि, बस यही जल तत्व, इस पांच तत्वों से निर्मित एक पुतले की तरह हमारा अस्तित्व है और ये एक दिन नष्ट हो जाएगा। जल थल वायु अगन को पुतरा, जिसके लिए रविदास साहब अन्यत्र कहते हैं, माटी को पुतरा कैसे नचत है। जैसे पुतलियों का खेल होता है, पुतलियों का नृत्य होता है, ऐसे ही हम सब आचरण करते हैं। हमारा व्यवहार, हमारा आचरण एक पुतले से ज़्यादा नहीं होता है। माटी को पुतरा कैसे नचत है, जैसे पुतलियां नाच करती हैं, पुतली नाच दिखाने वाले आते हैं, ऐसे ही हम भी पुतलियों जैसा नाचते रहते हैं। देखे देखे सुने बोले और दौड़ियों फिरत है। पुतलियां भी जैसे देखती हैं, नाचती हैं, फिरती हैं, प्रसन्न होती हैं, उदास होती हैं, दौड़ती हैं, भागती हैं, बस हम भी वैसे ही करते रहते हैं। और जब कुछ पावे तब गर्व, गर्व करत है। पुतलियों की कहानी जब वो सुनाता है तो कभी देखते हो पुतलियों को बड़ा खुश दिखलाता है। ऐसे ही हमें भी कुछ मिल जाता है, हम भी बड़े खुश हो जाते हैं। माया गई तब रोवन लगता है। और जब कुछ नष्ट हो जाता है, चला जाता है, घाटा लग जाता है, तो पुतलियां भी रोना शुरू कर देती है और हम भी रोना शुरू कर देते हैं। पुतलियों से ज़्यादा हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, ऐसा हम आचरण करते हैं। कहते हैं रविदास साहब, छिनमा ही हो ही भस्मात। इस बात को ठीक से समझो, क्षण भर में खेल खत्म हो जाएगा और ऐसे ही एक मुट्ठी राख रह जाएगी, इस, इससे ज़्यादा कुछ बचेगा नहीं। जिसके लिए दादू साहब कहते हैं, मैं मैं करत जन्म सब खोयो। ऐसे ही मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ, बस ऐसे ही करते करते इसी अहंकार में सारा जीवन बीत जाता है। काल सिरहाने आयो रे, इस बात को समझो, काल सिरहाने पर खड़ा ही है। काल सिरहाने आयो रे, दादू देख मूढ़ नर प्राणी, हरि बिन जन्म गंवायो रे। और बिना गोविंद को जाने, बिना गोविंद की प्रीत में पड़े, हम ऐसे ही जीवन को गंवा देते हैं। कहते हैं रविदास साहब, कोटि जतन करी जोगी तपी हारे, निश्चय हंसा उड़ जात। हजारों योगियों ने हिमालय में तपस्या की, प्राणायाम किए और अपने दीर्घायु करने के लिए नाना प्रकार के तपस्याएं की कि हम अमर हो जाएं, लेकिन आज तक कभी हुआ नहीं। शरीर जन्मा है तो मरेगा, कितना भी तुम इसको खींचो, सौ साल डेढ़ सौ साल भी खींच लो, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। इस बात को निश्चय जानो कि एक दिन मृत्यु आएगी और इसके पहले कि मृत्यु आए, जीवन के परम रहस्य को जान लेना ही हमारा परम उद्देश्य है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, कहा बिसासा इस भांडे का, ये तनक लागे ठनका। इस घड़े का क्या भरोसा है, कच्चे घड़े की तरह एक ठोकर लगी कि घड़ा टूटा। ऐसे ही जरा सा कुछ हुआ और मृत्यु आ गई। कहे कबीर सुनो रे संतो, ये उड़न पखेरु बन का। जैसे जंगल का पक्षी है, पिंजड़े में कब तक रहेगा, एक दिन पिंजड़ा खुला मिल जाएगा और उड़ जाएगा। बस ऐसे ही हमारी जीवात्मा एक पंछी की तरह इस पिंजड़े में कैद है, मौका मिलते ही यहाँ से उड़ जाएगी। कहते हैं रविदास साहब, कह रविदास राम भज बावरे। इसलिए कहते हैं, ऐ पागल, ऐ मेरे पागल मन, राम का भजन करो। इस समय रहते इस बात को चेतो कि राम का भजन, राम का सुमिरन, राम से प्रेम, वही तुम्हें आनंद देगा, वही परम जीवन का सहायक होगा। इसलिए राम का भजन करो। जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, नाम सुमिर मन बावरे, कहा फिरत भुलाना हो, कहाँ तुम इधर उधर भटके फिर रहे हो। असली बात है कि ऐ पागल, नाम का सुमिरन करो, नाम की प्रीत करो। मट्टी का बना पुतला पानी संग साना हो। जैसे मिट्टी और पानी को मिला करके कुम्हार बर्तन बनाता है, ऐसे ही पंच तत्वों की माटी से हमारी काया निर्मित हुई है। और एक दिन हंसा चली बसे घर बार बिराना हो। एक दिन ये भीतर जो हंस है वो उड़ जाएगा और ये घर बार ऐसे ही वीरान रह जाएगा, ये काया ऐसे ही वीरान रह जाएगी। कहते हैं रविदास साहब, कह रविदास राम भज बावरे, बै बीते पछतात। आयु बीत जाने पर पछताने के सिवा कुछ हाथ में नहीं रहेगा। इसलिए इसके पहले कि ये आयु बीत जाए, राम को जानो, राम की प्रीत में पड़ो। जिसके लिए वाजिद साहब कहते हैं, घड़ी घड़ी घड़ियाल पुकारिया कहते हैं। घंटा बज रहा है और हर घंटा बज करके हमसे क्या कहता है, आओ गई सब बीत अल्पसी रहत है। तुम्हारी आयु बीती चली जा रही है, बस थोड़ी सी आयु बची है। सोए कहाँ अचेत जाग जप पीवरे। अये अचेत, क्यों सोए हुए हो, जागो, आत्मा के प्रति जागो, परमात्मा के प्रति जागो।
और, और सोवे कहाँ अचेत जाग जप पीयूरे, अपने प्रीतम गोविंद से प्रीत करो, उसका सुमिरन करो। हरि हाँ वाजिद, चलना आज की काल बटाओ जीव रे। वाजिद साहब कहते हैं कि हम सब बटोही हैं, हम सब मुसाफिर हैं और एक दिन हमें यहाँ से चले जाना है। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, उससे नाम का भेद जानो, नाम की प्रीत में पड़ो, नाम के सुमिरन में जीना शुरू करो और इसके पहले कि हमारा हंस यहाँ से चला जाए, हम परम हंस बन करके यहाँ से विदा हों, ऐसा संकल्प करें। यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.